राखी ने निकी का पैर छूकर मांगी माफी टीवी रियालिटी शो बिग बॉस के घर में राखी की ड्रामे बाजी सभी को हसा रही है लेकिन जिस तरह से captaincy की दावेदारी वाली task में राखी ने νिकी को गाली दी वो ना सिर्फ दर्शकों को बल्कि घर के सदस्यों को भी पसंद नहीं आई जिसके बाद घर के कई सदस्यों ने राखी को ये सुझाव दिया कि इस तरह की गाली गलोच वो आगे से ना करें क्योंकि ये एक नैशनल टेलिविजन पर दर्शकों को भी अच्छा नहीं लगता जिसके बाद राखी को भी अपनी गलती का हैसास हुआ और राखी ने निकी तंबोली से अपने गाली वाले बयान को लेकर माफी मांग ली है और जब राखी निकी से माफी मांग रही थी उस दौरान राखी ने निकी के पैर चुए और कहा कि मैं पैर चू कर माफी मांगती हूँ, मुझे माफ कर देना लेकिन माफी मांगने के कुछ देर बाद निकी और राखी फिर एक दूसरे से जगरते नजर आए तो ऐसे में अब ये देखना होगा कि निकितम बोली और राखी की बॉंडिंग आगे घर में किस तरह रहती है बिग बॉस तो जुड़ी इसी तरह की खबरे लगातार पाने के लिए आप जुड़े रहे हमारे चैनल से और अपनी प्रतिक्रिया कमेंट के जरीए हम तक जरूर पहुंचाएं